सो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत हमारे Rg technical boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोग ajio app से कोई भी अपना प्रोडक्ट ऑर्डर करते हो और कोई भी आपने ऑर्डर किया कोई भी सामान और अभी आपको उसका जो डिलीवरी डेट है वो change कराना है तो आप कैसे change करा सकते हो वो आज के इस video में बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको ajio application open करना है और फिर आपको अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है, फिर आपको ऑर्डर्स के अंदर आना है। ऑर्डर्स के अंदर आने के बाद जो भी आपका प्रोडक्ट होगा, जो भी आपने ऑर्डर किया है, जिसको भी आपको change करवाना है, वो आप यहाँ पर देख लो कि उसका डिलीवरी डेट वगैरह कब का है, ठीक है, अच्छे से। उसके बाद यहाँ पर आपको कस्टमर केयर का एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको वही प्रोडक्ट सिलेक्ट करना है जिसका आपको डिलीवरी डेट change करवाना है। फॉर एग्जाम्पल मुझे इसका change कराना है, अभी तो वैसे मैंने इसको कैंसिल किया हुआ है, बट यहाँ पर आपको समझा देता हूँ। यहाँ पर मैंने इसके ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पर मेरे पास तीन ऑप्शन आ रहे हैं, ट्रैक, रिटर्न, रिटर्न का और कैंसिल का, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है यहाँ पर ध्यान से समझ लीजिए। जैसे आप यहाँ पर आ जाते हो उसके बाद यहाँ पर अभी आप जैसे आओगे उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है, ये देख सकते हो लिखा हुआ है why why was my order cancelled. तो यहाँ पर हम इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस का एक ऑप्शन मेरे को दिया जा रहा है, तो अब मैं यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। और यहाँ पर ये जो आप देख सकते हो इनका ईमेल आईडी और ये नंबर, तो नंबर का जो टाइमिंग है आप देख देख सकते हो सुबह के छः बजे से लेकर के मिड नाइट यानी कि रात के बारह बजे के आसपास आप जो इसमें कॉल कर सकते हो। रात के बारह बजे के पहले पहले आपको कॉल करना पड़ेगा और सुबह के छः बजे के बाद आपको कॉल करना है, ठीक है, आपको इस नंबर पर। तो अभी हम जैसे इस नंबर पर एक बार क्लिक करेंगे तो ये हमारे डायलर में आ जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, सीधा सीधा ये नंबर आपको लेना है जो आपको स्क्रीन पे ये दिख रहा होगा, ये नंबर लेना है। इस नंबर पर आपको कॉल करना है और एक कस्टमर केयर से आपको बात करना है और उनको बताना है कि ये वाला मेरा प्रोडक्ट है, इसका डिलीवरी डेट मुझे change करना है। तो ये आपका जो डिलीवरी डेट है उसको बढ़ा देंगे। बट अगर आप चाहोगे, मतलब अगर किसी भी प्रोडक्ट की डिलीवरी डेट मान लो दस तारीख की है, दस तारीख को वो डिलीवर किया जाएगा, लेकिन अगर आप उसकी डिलीवरी डेट पहले लेना चाहते हो पाँच तारीख को, आठ तारीख को, नौ तारीख को, तो आप उसके पहले नहीं ले सकते हो, आपको बाद में ही लेना पड़ेगा। मान लीजिए अगर दस तारीख का डिलीवरी डेट है तो आप उसको पंद्रह को ले सकते हो, बीस को ले सकते हो, इस तरीके से आप उसको डिले करवा सकते हो। बट अगर आपको पहले लेना तो कस्टमर केयर से जब आप कहोगे तो वो कह भी देंगे कि आपको हाँ ठीक है मैं रिक्वेस्ट डाल दूंगा कि आपको पहले डिलीवर किया जाए प्रोडक्ट, बट वो उसी समय पर डिलीवर किया जाएगा जो उसका डिलीवरी डेट होता है, ठीक है। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखना। और आपको यहाँ पर जो नंबर दिख रहा है इसी नंबर पर आपको कॉल करना और उनको आपको अच्छे से अपना जो भी प्रॉब्लम है वो बताना है और आपका जो प्रॉब्लम रहेगा वो सॉल्व हो जाएगा। आपको जो डिलीवरी डेट change करना है वो आप change करा पाओगे। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपको वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना।